नमस्कार, Prabhasakshi पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में बात करेंगे कि जैक डोर्सी इंटरव्यू, सफेद झूठ बोल रहे हैं जैक डोर्सी। ट्विटर के को-फाउंडर के सनसनीखेज दावों का भारत सरकार ने दिया मुंहतोड़ जवाब। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। ट्विटर काफ़ी समय से सुर्खियों में है। कंपनी कब के ले ऑफ को लेकर तो कभी लोगों के अकाउंट को सस्पेंड करने को लेकर। भारत में भी कई बार ट्विटर और सरकार के बीच सामंजस्य की कमी देखी गई है। ट्विटर के को-फाउंडर जैक डोर्सी ने भारत की मौजूदा मोदी सरकार को लेकर कई बड़े दावे किए हैं। ऐसे में मोदी सरकार को घेरने का विपक्ष को मौका मिल गया है। विपक्ष लगातार सरकार पर हमलावर है। डोर्सी ने कहा है कि किसान आंदोलन के दौरान भारत सरकार ने ट्विटर पर आलोचना करने वालों के अकाउंट सस्पेंड करने का दबाव बनाया था। अब इस मामले में मोदी सरकार के मंत्री ने जवाब दिया है। केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने जैक डोर्सी के इस बयान को झूठा बताया है और कहा है कि ट्विटर ने हर बार भारतीय कानूनों का उल्लंघन किया। केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने ट्विटर पर ही तमाम तरह के आरोप लगा दिए हैं। केंद्रीय सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने दिया ट्विटर को जवाब। केंद्रीय सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने मंगलवार को ट्विटर के पूर्व सीईओ जैक डोर्सी के इस दावे का जोरदार खंडन किया कि किसानों के विरोध के दौरान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भारत सरकार के दबाव में आया था। डोर्सी के आरोप का खंडन करने के लिए ट्विटर पर चंद्रशेखर ने कहा कि जैक डोर्सी ने ये साफ झूठ बोला है। शायद ट्विटर के इतिहास के उस बहुत ही संदिग्ध हिस्से को मिटाने की कोशिश है। डोर्सी और उनकी टीम ने भारतीय कानून का बार-बार और लगातार उल्लंघन किया। असल में ट्विटर ने 2020 से 2022 तक भारतीय कानून का पालन नहीं किया, जिसके बाद जून 2022 में आखिरकार ये किया गया। इस दौरान कोई भी ट्विटर अधिकारी जेल नहीं गया और न ही ट्विटर पर बैन लगाया गया। डोर्सी के दौर में ट्विटर को भारतीय कानून की संप्रभुता को स्वीकार करने में दिक्कत थी। सफेद झूठ बोल रहे हैं ट्विटर के को-फाउंडर डोर्सी। डोर्सी ने दावा किया है कि ट्विटर को भारतीय अधिकारियों से किसानों के विरोध और सरकार की आलोचना करने वाले खातों को ब्लॉक करने के लिए कई अनुरोध प्राप्त हुए थे। उन्होंने आगे कहा कि भारतीय अधिकारियों ने देश में ट्विटर के कार्यालयों को बंद करने की धमकी दी अगर उसने इसके अनुरोधों का पालन नहीं किया। डोर्सी ने आरोप लगाया कि भारत सरकार ने धमकी दी कि हम ट्विटर के कर्मचारियों के घरों पर छापा मारेंगे यदि आप सूट का पालन नहीं करते हैं तो हम आपके कार्यालय बंद कर देंगे। डोर्सी ने इस बात का खुलासा यूट्यूब चैनल ब्रेकिंग पॉइंट्स के साथ एक साक्षात्कार के दौरान कहा है। ट्विटर पर नहीं मारे गए छापे, भारत में मनमानी कर रहा था ट्विटर। सीधे रिकॉर्ड स्थापित करते हुए चंद्रशेखर ने कहा कि ट्विटर से किसी पर छापा नहीं मारा गया या जेल नहीं भेजा गया, न ही देश में साइट को बंद किया गया। ट्विटर और उसके अधिकारियों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई इसलिए की गई क्योंकि प्लेटफॉर्म सरकारी नियमों का उल्लंघन कर रहा था।
IT मंत्री ने कहा कि डोर्सी के ट्विटर शासन को भारतीय कानून की संप्रभुता को स्वीकार करने में समस्या थी। इसने ऐसा व्यवहार किया जैसे कि भारत के कानून इस पर लागू नहीं होते। भारत को एक संप्रभु राष्ट्र के रूप में यह सुनिश्चित करने का अधिकार है कि भारत में काम करने वाली सभी कंपनियों द्वारा इसके कानूनों का पालन किया जाए। चंद्रशेखर ने आगे कहा कि किसानों के विरोध के दौरान ट्विटर पर भेजे गए कोई भी टेक डाउन नोटिस गलत सूचना और प्लेटफॉर्म पर चल रही फर्जी खबरों के जवाब में थे। उन्होंने जैक डोर्सी के तहत ट्विटर पर पक्षपातपूर्ण व्यवहार का आरोप लगाया और कहा कि भारत सरकार के खिलाफ इसके सह संस्थापक की टिप्पणी साइट के इतिहास के संदिग्ध काल को ब्रश करने का प्रयास थी। जैक डोर्सी के दावों के बाद सरकार पर हमलावर हुआ विपक्ष। कई विपक्षी नेताओं ने डोर्सी के बयानों का विरोध किया और आवाज दबाने और असंतोष पर नकेल कसने के लिए केंद्र पर हमला किया। भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने ट्विटर पर साक्षात्कार के कुछ अंश कैप्शन के साथ साझा किए। लोकतंत्र की माता अनफिल्टर्ड। शिवसेना यूबीटी की नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने आरोप लगाया कि मोदी सरकार ने विपक्ष को चुप कराने की कोशिश की और किसानों का समर्थन करने वालों की आवाजों को दबाने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया। फरवरी 2021 में सरकार ने ट्विटर से उन सैकड़ों खातों को हटाने के लिए कहा जिन्होंने नवंबर 2020 में शुरू हुए बड़े पैमाने पर किसानों के विरोध प्रदर्शनों से निपटने के लिए केंद्र की आलोचना की थी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने शुरू में इनकार कर दिया, लेकिन उचित समय पर अनुपालन किया। मई 2021 में लागू हुए नए सूचना प्रौद्योगिकी की नियमों का पूरी तरह से पालन नहीं करने के लिए केंद्र ने बार-बार ट्विटर की आलोचना भी की थी। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।